ये हैं Anoop Soni जो पिछले कई सालों से क्राइम पेट्रोल की एंकरिंग कर रहे हैं। इस शो ने उन्हें नाम और पैसा दोनों ही दिया है। पर एक समय ऐसा भी था जब Anoop Soni हार मानकर एक्टिंग करियर को बाय बाय कहने वाले थे। एक इंटरव्यू के दौरान Anoop Soni ने अपने डिप्रेसिव फेज के बारे में बात की है और ये भी बताया है कि कैसे उन्होंने उस दौर में एक नई तरह की शुरुआत की। जोश टॉक के मंच पर अपने एक्टिंग पर बात करते हुए Anoop Soni ने जिंदगी में आए उतार चढ़ाव पर कई बातें शेयर की हैं। वो बताते हैं, तेरह से बीस साल की उम्र तक मैं जयपुर में रहा, वहीं से मुझे एक्टर बनने का ख्याल आया। मेरे लिए सब कुछ नया था। नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा में जाने से पहले मेरे लिए एक्टिंग का मतलब सिर्फ डायलॉग था, पर नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा में जाने के बाद पता चला कि एक्टिंग क्या होती है। एक एक्टर और इंसान के तौर पर नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा ने मेरी ज़िंदगी संवार दी। वहाँ से निकलने के बाद एक दो साल तक वर्कशॉप की और फिर ये डिसाइड किया कि खुद को स्क्रीन पर आने का एक मौका दिया जाए। नाइन्टीज़ के दौरान मैं मुंबई आया। सब सीनियर्स ने यही कहा कि यहाँ आ गए हो तो लगना पड़ेगा। सिनेमा का माहौल देखकर पता चल गया था कि मैं हीरो तो नहीं बन पाऊंगा। उस वक्त कास्टिंग डायरेक्टर नहीं हुआ करते थे। कई मौके आए जब लगा कि क्या कर रहे हैं, धक्के ही तो खा रहे हैं, खाने का ठिकाना नहीं है, खाना भी अच्छा नहीं है। मुझे लगा कि ये मैं नहीं कर सकता। दिल में ये था कि पेरेंट्स से बार बार पैसे नहीं मांगने हैं। पिता की सरकारी नौकरी थी और एक दो मोमेंट तो ऐसे आए जब मुझे लगा कि अब मैं यहाँ रह ही नहीं पाऊँगा। Anoop Soni बताते हैं कि उनके पास फ़ोटोशूट कराने तक के पैसे नहीं थे, इसीलिए उन्होंने अपनी पुरानी फ़ोटोज़ का एक फोल्डर बनाया हुआ था जिसे लेकर वो डायरेक्टर से मिलने जाया करते थे। वो कहते हैं, एक बार मैं फोल्डर लेकर मीटिंग के लिए गया, लेकिन बारिश हुई और वो फोल्डर भीग गया। वो ऐसा फेज था जब लगा कि अब जी ही नहीं पाऊंगा। बारिश में फ़ोटो का फोल्डर भीग गया था। उसे देखकर यही सोच रहा था कि इसे उठाऊं या नहीं। फिर घर गया तो कमरे में अकेला था और बहुत ही डिप्रेसिव फील हो रहा था। धीरे धीरे दिन गुजरते गए। Anoop Soni ने एक्टिंग स्कूल में पढ़ाना शुरू कर दिया। इस दौरान उन्हें अभिनव सिन्हा के सी हॉक्स नाम के शो में काम करने का मौका मिल गया। इस शो ने Anoop Soni को इतनी पॉपुलैरिटी दे दी कि फिर उन्होंने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। सी हॉक्स के बाद Anoop Soni को बालिका वधू और क्राइम पेट्रोल जैसे शोज ऑफर हुए। Anoop Soni अपने करियर के पीक पर थे, इसीलिए उन्होंने दोनों ही शोज पर दिल से काम किया। बालिका वधू और क्राइम पेट्रोल ने उनके करियर को नई उड़ान दी। Anoop Soni कहते हैं कि क्राइम पेट्रोल गेम चेंजर साबित हुआ। दस साल मैंने दोनों शोज़ को दिए, सोसाइटी में सम्मान मिला और ऐसा हो गया था कि अब वही मेरी पहचान बन गई थी कि ये क्राइम पेट्रोल का एंकर है। हालांकि कई लोग ऐसे थे जो क्राइम पेट्रोल के बाद मुझे एक्टर ही नहीं मानते थे। हालांकि टेलीविज़न शोज़ के अलावा Anoop Soni गंगाजल, फिज़ा, राज और सत्यमेव जयते टू जैसी तमाम बेहतरीन फिल्मों में नजर आ चुके हैं। वो एक अच्छे एंकर तो हैं ही, साथ ही एक्टर के तौर पर भी उन्होंने अपनी एक पहचान बनाई है।